खून बनाने की मशीन है ये दाने। इतना खून बनेगा कि आपको डोनेट करना पड़ेगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाएंगे जो खून बनाने की मशीन है, और यदि आप इस नुस्खे का सेवन करते हैं तब आपको कभी जीवन में खून की कमी का सामना नहीं करना पड़ेगा और न ही आपको कभी एनीमिया की समस्या होगी। और दोस्तों, इसके साथ-साथ आपके शरीर का पूरा खून शुद्ध भी हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों, ये नुस्खा आपके शरीर में लीवर और किडनी की सफाई का भी काम करता है, जिससे कि आप बहुत तरह के रोगों से हमेशा के लिए बचे रहते हैं। इसके साथ में ये एक जबरदस्त नाश्ते का काम भी करता है और आपके शरीर में फौलादी ताकत का संचार करता है। दोस्तों, यदि आप जिम में जाते हैं या एक्सरसाइज वगैरह करते हैं तब तो आपको इस नाश्ते का प्रयोग करना ही करना चाहिए, क्योंकि ये नाश्ता आपके शरीर में सांड जैसी ताकत का संचार करता है। और दोस्तों, आपको कोई और चीज खाने की जरूरत नहीं होती और आपकी बॉडी इस नुस्खे को खाने से फौलादी बनेगी, ना कि थुलथुली। आपके शरीर के अंदर ताकत का नया संचार होगा, आपके शरीर के अंदर रोगों से लड़ने की शक्ति बहुत अधिक बढ़ जाएगी, जिससे आपको जीवन में कभी कोई बीमारी नहीं लगेगी। इसके अलावा भी ये दोस्तों बहुत सारी बीमारियों में एक रामबाण औषधि की तरह काम करता है और आपके शरीर को बहुत तरह की बीमारियों से बचाता है। दोस्तों, इस नुस्खे का सबसे पहला काम तो आपके शरीर में खून की कमी को पूरा करना और पूरे शरीर के खून की सफाई करना है। और दोस्तों, इसी काम से आप डेढ़ सौ तरह के रोगों से बचे रहते हैं। इसके साथ में यह नुस्खा लीवर और किडनी की सफाई करता है, जिससे आपका पूरा शरीर प्रॉपर तरीके से वर्क करता है। दोस्तों, इसके अलावा ये नुस्खा आपको पेट के रोगों से बचाता है। और दोस्तों, यदि आपको पेट के रोग नहीं होंगे तब आपका पूरा शरीर स्वस्थ बना रहेगा, क्योंकि दोस्तों यह बात तो आप जानते ही होंगे कि ये हमारा पेट ही है जो बहुत तरह की बीमारियों का घर बनता है। इसके कारण ही हमारे शरीर में बड़ी-बड़ी बीमारियां जैसे डायबिटीज, बवासीर, कब्ज, एसिडिटी, पेट में गैस और मोटापा, ये सारी बीमारियां इस पेट के कारण ही जन्म लेती हैं। और ये नुस्खा आपकी इन सब बीमारियों का इलाज करेगा। इसके साथ में आपके मोटापे को भी कम करेगा, आपकी पेट की चर्बी को मक्खन की तरह पिघलाने का काम करेगा। इतना जबरदस्त है ये नुस्खा और इस नुस्खे का सेवन। और दोस्तों, इस नुस्खे की जो मुख्य सामग्री है वो है दोस्तों मुनक्का। और दोस्तों, मुनक्कों के फायदों के बारे में तो आप जानते ही होंगे कि मुनक्का क्या होती हैं और बहुत तरह की बीमारियों के इलाज के लिए इन मुनक्कों का प्रयोग किया जाता है। इनसे बहुत तरह की औषधियां तैयार की जाती हैं। इन मुनक्कों में भरपूर मात्रा में आयरन, पोटासियम, कैल्शियम मैग्नीशियम और फाइबर पाया जाता है। और यदि कोई व्यक्ति इन मुनक्कों का सेवन लगातार करता है तो उसके शरीर में सांड जैसी ताकत का संचार होता है और शरीर की फौलादी बॉडी बन जाती है, उसकी हड्डियां मजबूत बन जाती हैं, क्योंकि ये कैल्शियम का भी खजाना है और आपको जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द, कमर, हाथ, पैर, इनके दर्द से भी बचाता है। आपके pet ke rogo ka ilaj करती है मुनक्का। इसके अलावा और भी बहुत सारे कामों में मुनक्कों का प्रयोग किया जाता है, जैसे मोटापे को कम करने के लिए, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए, हार्ट ब्लॉकेज को खोलने के लिए, पूरे शरीर की सफाई करने के लिए। तो देखा दोस्तों, मुनक्का कितनी चमत्कारिक है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि आपने इस नुस्खे को अपने घर पर बनाना कैसे है। दोस्तों आपने क्या करना है, सबसे पहले 20 ग्राम मुनक्के लेकर उनको अच्छी तरह से धोकर साफ कर लेना है, अच्छी तरह से धोना है और उनके बीज आपने निकाल लेने हैं। अब आपने क्या करना है, दो गिलास, डेढ़ से दो गिलास पानी लेकर आग पर रख देना है, जैसे कि ये हमने रख दिया। अब आपने इसमें उन धोई हुई मुनक्कों को डाल देना है जिनसे आपने बीज निकाले थे, जैसे कि ये हमने डाल दी। अब आपने इनको उबालना है और इनको 5 से 7 मिनट उबालने के बाद बंद कर देना है गैस को। और ये काम आपको रात को सोते समय के आसपास करना है। और अब इनको पूरी रात ऐसे ही ढका रहने देना है और सुबह खाली पेट आपने इस पानी को छानकर इस पानी को सुबह खाली पेट पी लेना है। और इन मुनक्कों को, जो आपकी ये मुनक्के बची, इनको भी ऐसे ही चबा चबा कर खा लेना है। या तो आप इनको ऐसे ही चबा चबा कर खा सकते हैं या एक गिलास दूध में इनको उबालकर उस दूध को पी सकते हैं और इस मुनक्कों को भी खा सकते हैं। दोस्तों यदि आपको सिर्फ खून की कमी है तब तो आप इनका सेवन ऐसे ही कर सकते हैं, लेकिन यदि आप फौलादी बॉडी बनाना चाहते हैं और अपने शरीर की इम्यून पावर को भी बढ़ाना चाहते हैं तब आप इनको दूध में उबालकर उस दूध का सेवन करें और इनको भी चबा चबा कर खा लें। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आप देखेंगे कि आपके शरीर में ताकत का एक नया संचार होगा, आपका पूरा शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा, हर तरह की बीमारी से आप बचे रहेंगे, कोई भी बीमारी आपके शरीर को छू नहीं पाएगी। दोस्तों चाहे आपकी हड्डियों को मजबूत बनाना हो या शरीर के किसी भी दर्द से छुटकारा पाना हो या pet ke rogo ka ilaj करना हो या हार्ट ब्लॉकेज को खोलना हो और कोलेस्ट्रॉल की समस्या से निजात पानी हो, ये हर तरह की बीमारी में ये नुस्खा काम करेगा। इसके साथ में आपके शरीर में खून की कमी का भी इलाज करेगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज ही इस मुनक्कों वाले नुस्खे का घर पर प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल फौलादी बना दें, हर तरह की बीमारी से अपने शरीर को बचा दें। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।